नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। हम इंडिया के मैप के बारे में बात कर रहे थे जिसमें फिजिकल और पॉलिटिकल दोनों पर्सपेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे थे। हमने बात कर ली थी जम्मू एंड कश्मीर की, लद्दाख की बात हम पहले कर चुके हैं, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बारे में पिछले पिछला जो वीडियो था उसमें डिस्कस कर चुके हैं। तो ऐसे में हमारे पास में इन वीडियोस की प्लेलिस्ट भी अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के देख सकते हो प्लेलिस्ट में कि अगर प्रीवियस वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट रिवर बेसिन्स के बारे में भी डिस्कस किया जा चुका है। और आज का हमारा टारगेट है जिसमें हम बात करेंगे पंजाब और हरियाणा के बारे में। देखो फिजिकली देखा जाए तो आपके सामने कुछ आपको चेंज देखने को मिल रहा होगा यहाँ पर कि इस तरफ जो हाइट्स हैं वो ज़्यादा दिखाई दे रही हैं और यहाँ पर थोड़ा सा ग्रीनरी दिखाई देने लग गई है पंजाब हरियाणा की तरफ। तो ऐसे में आप मानो कि ये वाला जो रीजन है ये प्लेन एरिया है, ठीक है, और ये यहाँ पे शिवालिक के साउथ में है। ये देखो शिवालिक रेंजेज हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये शिवालिक रेंजेज हैं, इनके साउथ में ये प्लेन लोकेटेड है जिसको हम बोलते हैं इंडो गैंजेटिक ब्रह्मपुत्रा प्लेन, और उसी का एक पार्ट है ये। तो ऐसे में अगर हरियाणा पंजाब वाले पोर्शन की बात करें हम, तो आपको पंजाब वाला रीजन तो मिलेगा इंडस रिवर के रिवर का जो बेसिन है उसमें, और हरियाणा वाले रीजन को देखोगे तो वहाँ पर भी आपको इंडस का और गैंजेटिक मतलब गंगा और सिंधु नदी दोनों नदियों का यहाँ पर इन्फ्लुएंस मिलेगा, ठीक है। तो कुछ important locations point of view से पहले पंजाब को देखते हैं। पंजाब का नाम पंजाब इसलिए पड़ गया क्योंकि पंज आब, that means आब का मतलब होता है पानी, ठीक है, पांच पानी जहाँ से फ्लो होते हैं। तो यहाँ पर आप पहले ही हम देख चुके हैं पांच रिवर्स, जिसमें आप देखोगे सबसे ऊपर ही ऊपर है झेलम, फिर चेनाब, फिर आ गई रावी, फिर हो गई ब्यास, फिर हो गई सतलुज। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं जो कि इधर से फ्लो होती हैं। तो ऐसे में पंजाब जो है इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा तो देखो पाकिस्तान के पास चला गया, और दूसरा जो पार्ट है वो इंडिया के पास में हमारा पंजाब है ही। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट लोकेशंस की बात करें तो सबसे पहले आप इधर देखो रावी रिवर है, इधर ब्यास रिवर है, और इन दोनों के बीच का जो एक रीजन है जिसको दोआब बोला जाता है, क्योंकि दो पानियों के बीच में ना, दो रिवर्स के बीच का एक एरिया, उसको दोआब बोला जाता है। तो इसका इसमें ब्यास का तो बी ए ले लिया, रावी का आर आई ले लिया, तो ऐसे में इस दोआब का नाम क्या हो गया, बारी दोआब। ऐसे ही आप अप्लाई यहाँ पर करो, ब्यास का तो बी आई ले लिया, सतलुज का यहाँ पे ले लिया एस टी, तो ये हो गया बिस्त दोआब। तो ऐसे में बारी और बिस्त दोआब। सिमिलरली आप जो ऊपर की रिवर्स हैं जैसे झेलम, चिनाब, रावी, इनके बीच का भी जो रीजन है उनमें आप देख सकते हो चेज रेचना, रावी, बारी बिस्त, ऐसे करके बोला जाता है चेज, ठीक है, जिसमें आप देखोगे चिनाब और झेलम के बीच का रीजन हो गया। रेचना का मतलब हो गया रावी और चिनाब के बीच का रीजन। तो ऐसे करके ये दो आब्स बनते हैं। तो पंजाब में मेनली आपको पता ही है प्लेन एरिया है, सतलुज रिवर आप देख रहे हो, ब्यास रिवर आप यहाँ पे देख रहे हो। इसके बाद में आप देखते हो मालवा प्लेन्स।
एक नाम आपको कभी भी अगर ज्योग्राफी में देखने को मिले तो फिजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे कि मालवा प्लेट्यू, मालवा प्लेट्यू तो है राजस्थान के साउथ ईस्ट में, जो कि इंडिया के, सॉरी मध्य प्रदेश के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है, देखेंगे पूरा डिटेल में हम, ठीक है। पर मालवा प्लेन्स की अगर बात आए ना तो आप पंजाब का नाम लोगे, एक तो ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आप देखोगे कि घग्गर रिवर है वो भी थोड़ी बहुत पंजाब से होती हुई फ्लो होती है। ये देखिए यहाँ पे जैसे ही पंजाब से फ्लो होती है हरियाणा से, हरियाणा से फ्लो होती हुई फिर पंजाब में, पंजाब से फिर बाद में हनुमानगढ़ और गंगानगर से फ्लो होती हुई मैक्सिमम अगर पानी आता है ना घग्गर रिवर में तो वो जाती है फोर्ट ऑफ अब्बास करके जगह है पाकिस्तान में, वहाँ तक। बाकी नॉर्मली घग्गर रिवर का जो फ्लो एरिया है मैक्सिमम जाता है गंगानगर तक, ठीक है, या हनुमानगढ़ तक। तो ये है पूरा का पूरा आपके सामने फिजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पंजाब। इसके अलावा आप दूसरा देख लेते हैं हरियाणा। हरियाणा में आप देखोगे तो मेनली आपको कोई एक रिवर देखने को नहीं मिलेगी। अब यमुना रिवर है उसका थोड़ा सा एक रीजन आ जाता है, और यमुना के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। और दूसरा इधर आप देख सकते हो भिवानी बागड़ भी यहाँ पर लोकेटेड है। अब ये बागड़, बांगड़, बांगड़ और बागड़ दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम ही चीज़ होती है। बांगड़ ऐसे ही आप देख सकते हो, खादर, इनमें डिफरेंसेस क्या है वो चीज़ें आप कंटेंट पहले ही देख चुके होंगे। नहीं देखा है तो आपने इंडिया की जो ज्योग्राफी की बुक है इलेवेंथ वाली वो आप ज़रूर पढ़ो, ठीक है, उसमें ये डेफिनेशंस आपको मिल जाएंगी। तो भिवानी बागड़ भी हरियाणा में ही लोकेटेड है। और बाकी आपको पता ही है कि दिल्ली को तीन तरफ से घेरे हुए है हरियाणा और एक तरफ से आ जाता है यूपी, ठीक है। और यमुना रिवर है वो बॉर्डर क्रिएट कर रही है यहाँ पर देखो यूपी और हरियाणा के बीच में। तो हरियाणा में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि हमें physical mapping point of view से देखना हो। अब पॉलिटिकल मैप पे चलते हैं। पॉलिटिकल मैप में पंजाब में आप देखोगे तो नॉर्थ से साउथ की तरफ अगर हम चलें तो आपको दिख रहा होगा सबसे ऊपर ही ऊपर पठानकोट देखो, ठीक है। पठानकोट से नीचे आ जाओ इसी हाईवे के साथ में, इधर देख रहे हो होशियारपुर। होशियारपुर इतना इंपॉर्टेंट लोकेशन नहीं है, हाँ जालंधर एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है। जालंधर से और नीचे आओगे तब आपको लुधियाना मिलेगा। लुधियाना से आप थोड़ा सा साइड में जाओगे जहाँ पर पंजाब हरियाणा की बॉर्डर शेयर हो रही है और शिमला से ज़्यादा दूरी नहीं है, तो ये आ गया चंडीगढ़ यहाँ पर, ठीक है। फिर उसके बाद में आप देखोगे नीचे की तरफ आओगे तो मोहाली भी आ जाता है चंडी चंडीगढ़ के पास में ही। और लुधियाना से फिर बाद में आप एंटर हो जाते हो अंबाला हरियाणा की तरफ। खैर हरियाणा में हम बाद में चलेंगे। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, बठिंडा आप देखो बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है यहाँ पर, जो कि राजस्थान से बिल्कुल पास में पड़ेगी और हरियाणा के भी बिल्कुल पास में पड़ती है बठिंडा। इसके अलावा आप देख सकते हो फरीदकोट यहाँ पर, अमृतसर देख सकते हो बिल्कुल नॉर्दर्न नॉर्थ वेस्टर्न पंजाब में है, पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में यहाँ पर लोकेटेड है। इसी से थोड़ा ऊपर जाओगे कश्मीर की तरफ, जम्मू कश्मीर की तरफ, वहाँ पर गुरदासपुर आ जाता है। तो इस ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं।
और ये देखो हरिके यहाँ पर है जहाँ पर रिवर सतलुज और रिवर ब्यास का कॉन्फ्लुएंस है, और यहाँ से एक ये, एक तरीके से शुरुआत हो जाती है इंदिरा गांधी केनाल की, और वो फिर जाकर के एंटर हो जाती है हनुमानगढ़ से होती हुई राजस्थान में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं यहाँ पर पंजाब में। फिर इसके अलावा अब आप आ जाओ हरियाणा में। हरियाणा में आप देखोगे तो दिल्ली से शुरुआत करो, साउथ से नॉर्थ की तरफ चलते हैं तो शुरुआत करो दिल्ली के साउथ में फरीदाबाद, दिल्ली के साउथ वेस्ट की तरफ बात करोगे तो गुड़गांव, गुड़गांव से और थोड़ा नीचे आओगे तो रेवाड़ी, ठीक है, रेवाड़ी से बाद में ये हाईवे एंटर हो जाती है राजस्थान में। इसके अलावा दिल्ली से आप ऊपर की तरफ चलो तब आपको एक सीक्वेंस देखने को मिलेगी। दिल्ली से आप जा सकते हो सोनीपत, सोनीपत से पानीपत, पानीपत से करनाल, करनाल से फिर आप जा सकते हो अंबाला, और उसके बाद में पंजाब में एंटर हो जाओगे, ठीक है। तो ये सीक्वेंस आप थोड़ा ध्यान रख सकते हो। इसके अलावा अगर नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाओ तो दिल्ली से आप जाओगे रोहतक, रोहतक से फिर आप जा सकते हो हिसार, और हिसार से जा सकते हो सिरसा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं जो कि आपके हरियाणा में लोकेटेड है, ठीक है। तो इनको थोड़ा ध्यान रखें आप। जिंद भी यहाँ पर आप देख सकते हो, इंपॉर्टेंट सिटी है हरियाणा की। इसके अलावा आप देख सकते हो और यहाँ पे देखो नारनौल, बिल्कुल बीचों बीच, दोनों तीन तरफ से राजस्थान से घिरा हुआ है नारनौल, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फिजिकल और पॉलिटिकल लोकेशंस थी पंजाब और हरियाणा की, वो हमने देखी। एक बार आप खुद से और ध्यान से देख लें, ये रिवाइज कर लें डेफिनेटली, जो आपके लिए आप आपकी एटलस आपने परचेज कर रखी है उसमें, ठीक है। Thank you.